Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe. देखिए आज लड्डू गोपाल जी के लिए हम इस ड्रेस को बनाना सीखेंगे और फ्रेंड्स देखने में काफ़ी सुंदर लगती है और बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है। और हमने इसे ओपन ड्रेस बनाया है आज। और देखिए हमने लड्डू गोपाल जी का मुख भी बनाया है इसी वीडियो में, हमने इसको भी बनाना बताया है। ड्रेस बनाना शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए, जिससे हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो को लाइक भी कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिए। अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ड्रेस को बनाने के लिए हमने यहाँ पे ये 14 चैन ली है और हमने यहाँ पे एवरी चैन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बना लिया है और ये हमारे 14 डबल क्रोशिया है। और हम 4 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बनाएंगे। 4 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए इतनी चैन काफ़ी है। अब देखिए, अब हम नेक्स्ट रो बनाएंगे चोली का। 1 2 3, 3 चैन बनाएंगे और देखिए इसको ऐसे टर्न कर लेंगे और देखिए इसी चैन में से हमें एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। नेक्स्ट में से भी देखिए हमें यहाँ पे सभी चैन में से दो दो बार डबल क्रोशिया बना लेना है चोली के सेकंड रो में। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये सेकंड रो कंप्लीट कर लिया है। सभी चैन में से हमने दो दो बार डबल क्रोशिया बनाया है और हमारे यहाँ पे 28 डबल क्रोशिया है ये। अब देखिए यहाँ से हमें नेक्स्ट कलर लगाना है। देखिए इस कलर को लगा के हमने यहाँ पे 3 चैन बना ली है। अब देखिए इससे नेक्स्ट चैन में से हमें एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। हमें यहाँ पे हर तीसरी चैन पे 2 बार डबल क्रोशिया बना लेना है। फिर देखिए नेक्स्ट में से भी देखिए फ्रेंड्स, हमने ये थर्ड रो भी कंप्लीट कर लिया है और यहाँ पे हमारे ये 37 डबल क्रोशिया है। अब देखिए अब हमें क्या करना है, इसको हमें यहीं पे स्किप कर देना है। और देखिए अब हम यहाँ पे बाजू निकालेंगे। हमें इधर से इस कलर से बाजू निकालनी है। देखिए फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको यहाँ से देखिए इस चैन को स्किप करेंगे, इसे नेक्स्ट चैन में से ऐसे। देखिए 1 2 3, 3 चैन बनाएंगे। फिर देखिए नेक्स्ट डबल क्रोशिया में से देखिए यहाँ से ऐसे 2, फिर नेक्स्ट में से 3 ऐसे, और देखिए एक बार और हम यहाँ से 4। देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे 4 डबल क्रोशिया बना लेना है। हमें यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 डबल क्रोशिया को स्किप करना है। और देखिए यहाँ से ये हमारा 10 डबल क्रोशिया है, इसमें से हमें इसको इस तरीके से लेना है। देखिए इस तरीके से हमारे लड्डू गोपाल जी की बाजू आ जाएगी। अब देखिए नेक्स्ट में से 2 3 4, देखिए 10 हमें बैक साइड के लिए रखना है, फिर 9 हमें आगे बाजू के लिए, और फिर देखिए आगे के लिए हमें 4 रखना है। तो देखिए इसी तरीके से बनाते हुए हम इसको यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमने इसको इतना कंप्लीट कर लिया है और धागे को हमने यहाँ से कट कर दिया है नोट लगा के, और देखिए अंदर इसके एडजस्ट कर दिया है। और देखिए इतनी चोली हमारी ये बन गई आगे से भी। अब देखिए अब हमें 1 2 3, 3 चैन बनानी है और देखिए वर्क को ऐसे टर्न कर लेंगे। और देखिए नेक्स्ट में से हमें यहाँ पे सभी चैन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेना है। देखिए हमने बैक साइड में 10 डबल क्रोशिया लिए है और दोनों तरफ से हमने 4 4 डबल क्रोशिया लिया है। तो देखिए हमारे यहाँ पे ये 18 डबल क्रोशिया है कमर पर। देखिए फ्रेंड्स चोली बनके हमारी रेडी हो गई। अब देखिए हमें यहाँ पे ओपन लड्डू गोपाल जी की ओपन ड्रेस बनानी है, तो हमें यहाँ पे इसको स्लिप स्टिच से जॉइंट नहीं करना है, हमें इसको ओपन ही रखना है। तो देखिए यहाँ से हम दूसरा कलर ऐड करेंगे।
इस तरीके से ऐसे 1 2 3, 3 चैन बनाएंगे। और देखिए सभी चैन में से हमें दो दो बार डबल क्रोशिया बना लेना है। ये हमारा घेरे का रो है और फर्स्ट रो में हमें सभी चैन में से दो दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, इस रो को हमने कंप्लीट कर लिया है। धागे को हम यही छोड़ देंगे और देखिए इस कलर से अब बनाएंगे हम। इस कलर से बनाने के लिए देखिए यहाँ से हमें धागे को जॉइंट कर लेना है। से 1 2 और 3, 3 चैन बनाएंगे। और देखिए एक बार हमें इसी चैन में से एक बार डबल क्रोशिया बनाना है, फिर नेक्स्ट में से एक बार। इस रो में हमें हर तीसरी चैन पे दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए फर्स्ट में से हमने दो बार बनाया, 1 और 2 और 3 में से 1 1 टाइम्स। देखिए 3 में से एक बार और बना लेंगे। हर तीसरी चैन पे दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए इस रो को भी हम यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इतना हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए लास्ट में हमें क्या करना है, हमें इसको देखिए इस लास्ट वाली चैन में से और देखिए इसमें से हमें इस धागे को भी साथ में ही ऐसे निकाल लेना है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए अब हमें 1 2 3। देखिए फ्रेंड्स, अब हमें यहाँ पे हमने 3 की चैन बनाई है। इससे नेक्स्ट चैन में से हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस रो में भी हम हर तीसरी चैन पे दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए इस रो को भी मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। 1 2 और देखिए 3। थर्ड में से हम दो बार बनाएंगे हर तीसरी चैन पे। देखिए फ्रेंड्स, सेकंड रो भी मैंने कंप्लीट कर लिया है ऐसे। देखिए जब लड्डू गोपाल जी को पहनाएंगे तो कुछ इस तरीके से आएगा। देखिए फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, अब हमें यहाँ पे 1 2 3, 3 चैन बनानी है। और 3 चैन बनाने के बाद देखिए फिर यहाँ से इसी चैन में से ऐसे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया बनाने के बाद क्या करेंगे, 1 2 3, 3 चैन लेंगे और देखिए यहाँ से इस डबल क्रोशिया के सेंटर में से इस तरीके से बनाएंगे। फिर देखिए नेक्स्ट में से डबल Crochet बनाएंगे। फिर देखिए 1 2 3, 3 चैन लेंगे और यहाँ से डबल Crochet के सेंटर में से हमें इसको ऐसे बनाना है इस तरीके से। फिर देखिए हमें यहाँ से इसी चैन में से एक बार और डबल Crochet बनाएंगे ऐसे। फिर 1 2 3, 3 चैन लेंगे और देखिए डबल Crochet के सेंटर में से बनाना है। फिर देखिए यहीं से यहाँ से हमने एक बार बनाया, एक हमारी 3 की चैन है, इसमें से हमने 2 डबल Crochet बना लिए, एक और डबल Crochet हम इसी में से बनाएंगे ऐसे 1 2 3 और देखिए ऐसे इस तरीके से हमारे यहाँ पे 1 2 3 4 4 हो गए और 4 हमारे डबल Crochet, एक हमारी 3 की चैन है। अब देखिए एक और हम इसी में से डबल Crochet बनाएंगे। हमें यहाँ पे ऊपर 5 चाहिए, 1 2 3 और देखिए यहाँ से हम इसको ऐसे। अब देखिए यहाँ पे हमें 1 2 3, 3 को स्किप करना है, फोर्थ में से एक सिंगल Crochet इस तरीके से बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें 1 2 3, 3 चैन चाहिए और देखिए हम एक डबल Crochet बनाएंगे ऐसे 1 2 3। फिर देखिए डबल Crochet के सेंटर में से इस तरीके से बनाएंगे। फिर देखिए नेक्स्ट में से ऐसे 1 2 से डबल Crochet बनाएंगे और देखिए 1 2 3 नेक्स्ट डबल Crochet के सेंटर में से बनाएंगे। फिर देखिए यहीं से हमें डबल Crochet बनाना है। देखिए जैसे हमने इसमें से एक बार बनाया, इसमें से हमने 4 बार बनाया, ऐसे ही हम इसमें बनाएंगे। देखिए ऐसे 1 2 3 और देखिए इस तरीके से ऐसे हमारा यहाँ पे 2 बार हो गया। आप देखिए 1 2 3, फिर डबल Crochet के सेंटर में से बनाएंगे। देखिए 1 2 3 एक बार और बना लेंगे हम ऐसे 4 1 2 3, फिर डबल Crochet के सेंटर में से ऐसे लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने 1 2 3 3 चैन को स्किप किया है, ऐसा ही हम यहाँ करेंगे 1 2 3 चैन को स्किप करेंगे, फोर्थ चैन में से इसे बनाएंगे। देखिए इस तरीके से ऐसा ही हमें पूरे राउंड में इसको कंप्लीट कर लेना है। देखिए 1 2 3 3 चैन लेंगे और इसी चैन में से डबल Crochet बनाएंगे। 1 2 3 इसके सेंटर में से लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट चैन में से हमें 4 बार बनाना है डबल Crochet ऐसे 1 2 3, देखिए इस तरीके से। तो देखिए पूरे राउंड में हम कंप्लीट करके दिखाते हैं आपको।
देखिए फ्रेंड्स, हमने इस पूरी रो को कंप्लीट कर लिया है और देखिए लास्ट में हमें इसको यहाँ से जॉइंट कर लेना है इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, हमने धागों को कट कर दिया है और हमारे लड्डू गोपाल जी की इतनी ड्रेस बनके तैयार हो गई। और देखिए यहाँ पे हम बटन लगा सकते हैं और पीछे चोली पर भी, और हम एक डोरी बना के लगा देंगे। यहाँ पे पतली डोरी बना के लगाएंगे एक चैन से, Crochet से चैन बना के। और देखिए यहाँ से हमें ब्लू कलर के पलों को निडल की हेल्प से स्टिच कर लेंगे के पल को स्टिच कर लेना है। आप पेस्ट भी कर सकते हो इनको इस तरीके से। देखिए इनके सेंटर में रखते हुए फ्लावर के, जो हमने यहाँ पे फ्लावर का शेप दिया है इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको पलों को इस पर पेस्ट कर लिया है। आप निडल से इनको स्टिच भी कर सकते हो। मैंने इनको पेस्ट किया है ग्लू की हेल्प से। और देखिए यहाँ पे भी हमने इन पलों को पेस्ट किया है इस तरीके से। अब देखिए ड्रेस हमारी बनके तैयार हो गई। अब हम लड्डू गोपाल जी का मुकुट बनाएंगे इस ड्रेस की मैचिंग का। देखिए फ्रेंड्स, मुकुट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये 40 चैन ली थी और देखिए हमने यहाँ पे 3 रो डबल Crochet के बनाए हैं। एक रो हमने देखिए यहाँ पे हमने इस कलर से और बीच में हमने ब्लू कलर से, पिंक और ब्लू से हमने इनको बनाया है। एक एक रो हमने 3 रो कंप्लीट किए हैं डबल Crochet के। अब देखिए अब हमें इसको मुकुट का शेप देना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने आपको मुकुट बनाना बताया भी है, उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। देखिए इनको इस तरीके से एक साथ रखना है और यहाँ पे हम ऐसे उंगली रखेंगे और देखिए यहाँ से हमें इसको ऐसे और देखिए इसको ऐसे, हमें इसको ऐसे स्टिच कर लेना है। इस तरीके से स्टिच करना मैंने आपको बताया है। देखिए हमने इसको स्टिच कर लिया है इस तरीके से। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है, हमें पहले देखिए यहाँ से पीछे से देखिए इधर से एक डबल Crochet में से देखिए यहाँ से उठाएंगे फंदा और इस कलर से देखिए यहाँ पे हमें 3 चैन बनानी।
देखिए अब हम इसको टर्न कर लेंगे और देखिए यहाँ पे 3 चैन बनाएंगे और देखिए इसी डबल क्रोशिया के नीचे से हमें यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाना है। 1, एक हमारी 3 की चैन है और एक हमने डबल क्रोशिया बना लिया। 3 4 5। देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे 12 डबल क्रोशिया बनाए हैं, 12 डबल क्रोशिया। अब देखिए 1 2 3, 3 चैन बना ली। अब हम इसको टर्न कर लेंगे। अब हम सीधी तरफ से आ गए और देखिए इसी चैन में से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे, फिर 1 2 और 3, 3 चैन बनाएंगे और डबल क्रोशिया के ऐसे नीचे से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट में से डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर 3 चैन बनाएंगे और यहाँ पे भी डबल क्रोशिया के नीचे से ऐसे बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में से बनाएंगे। सभी चैन में से हमें ऐसे ही डबल क्रोशिया बना के 3 चैन बना के इसी तरह डिजाइन कंप्लीट कर लेना है जैसा हमने ड्रेस में बनाया है। देखिए फ्रेंड्स हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए इसको हमें यहाँ से जॉइंट कर लेना है एक सिंगल क्रोशिया से। देखिए यहाँ से हमें इसको इस तरीके से डबल क्रोशिया के नीचे से एक सिंगल क्रोशिया बनाना है और एक चैन बना के हम यहाँ से इसको धागे को कट कर देंगे और धागे को फिर हम अंदर ही एडजस्ट करेंगे। एक हमारा ये बन के तैयार हो गया। एक हम आगे से यहाँ से बनाएंगे, वो हमें पिंक कलर से बनाना है, ये हमने ब्लू कलर से बनाया है। देखिए अब हम इसको यहाँ से आगे से बनाएंगे। हमने धागे में नोट लगा ली है। देखिए 1 2 3, 3 चैन बनाएंगे और हमें इसमें डबल क्रोशिया नहीं बनाना है, इसमें हमें सिर्फ एक ही रो कंप्लीट करना है डबल क्रोशिया से। देखिए ऐसे, वो हमने थोड़ा बड़ा बनाया है, ये हम छोटा बनाएंगे। ऐसे डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर 1 2 3, 3 चैन बनाएंगे और देखिए डबल क्रोशिया के नीचे से इस डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। देखिए इसमें हमें 9 डबल क्रोशिया बनाना है, उसमें हमने 12 डबल क्रोशिया बनाए थे।
डबल क्रोशिया के नीचे से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर देखिए हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, 1 2 3, 3 चैन लेंगे और देखिए डबल क्रोशिया के नीचे से बनाएंगे। देखिए हमने इसको बना के कंप्लीट कर लिया है। इसमें हमारे 9 डबल क्रोशिया है और इसमें हमारे 12 डबल क्रोशिया है। दोनों को हमने यहाँ पे बना के तैयार कर लिया है। अब हम नगों को पेस्ट करेंगे ब्लू कलर के। आप चाहे तो निडल से उनको स्टिच भी कर सकते हो।
देखिए हमने पल्लों को इस तरीके से पेस्ट किया है और हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए देखिए ड्रेस भी और मुकुट भी बनके तैयार है। फ्रेंड्स काफ़ी सुंदर लगता है, कितनी आसान तरीके से बनके तैयार भी हो गई। देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे डोरी बना के भी इसमें डाल दी है और देखिए लड्डू गोपाल जी की ड्रेस बन के तैयार हो गई। और देखिए हमारे लड्डू गोपाल जी का मुकुट भी बन के तैयार हो गया।
और देखिए फ्रेंड्स हमारे लड्डू गोपाल जी ने ड्रेस को पहन भी लिया है और देखिए एकदम फिट आई है उनको। ये हमारे 4 से 5 नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए है।